Mastercard ने India को चुना है Payment पास की के इनॉग्रेशन के लिए। मतलब सबसे पहले Payment पास कीज India में लॉन्च हो रही हैं और इसके बाद इसे वर्ल्ड वाइड सब जगह पे लॉन्च किया जाएगा। तो ये जो पायलट प्रोजेक्ट है Payment पास की का क्या है, कैसे ये हमारी Payment को सिक्योर बनाएगा और ये कैसे काम करता है, पासवर्ड, OTP, इन सबसे क्यों ये डिफरेंट और ज़्यादा सिक्योर है, सब कुछ हम इस वीडियो में समझेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस तरह की वीडियो मिस ना हो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो ये Global Fintech Fest जो अभी मुंबई में हुआ था, इसमें कई सारी अनाउंसमेंट हुई थी। तो उसी के एक की नोट में जो Mastercard है उसने ये अनाउंस किया, वर्ल्ड वाइड लॉन्च अनाउंस किया Payment पास की सर्विसेज का। और इसका जो पायलट प्रोजेक्ट है वो India से स्टार्ट हो रहा है। और ये Payment पास की सर्विसेज हैं ये Payment को और ज़्यादा सिक्योर और ईजी बनाएंगी, फास्ट बनाएंगी। तो India को चूज़ किया गया है सबसे पहले Payment पास कीज़ के लिए, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट ये हो जाती है न्यूज। और ये जो इनोवेटिव सोल्यूशन है ये ट्रांसफॉर्म कर सकता है कि किस तरीके से हम किसी भी ट्रांजैक्शन को ऑथेंटिकेट कर रहे हैं। और जो फ्रॉड वगैरह है जिसकी समस्या India में बहुत ज़्यादा है ऑनलाइन फ्रॉड वगैरह की, उससे भी ये निजात दिला सकता है या फिर उसकी मात्रा को कम कर सकता है। तो ये जो Payment पास की है, आखिर ये पास की का मतलब क्या है? पास की पासवर्ड की तरह ही है लेकिन डिफरेंट है। पास की एक डिजिटल क्रेडेंशियल है जो कि किसी भी वेबसाइट पे आप लॉगिन करें, ऐप पे लॉगिन करें तो उसके लिए यूज होता है। वर्तमान समय में अगर आप गूगल का अकाउंट यूज़ करते हैं तो कभी लॉगिन करेंगे तो आपको तुरंत वो लिख करके आ जाएगा कि आप अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में या जो आपका डेस्कटॉप है वहाँ पे आप पास की क्रिएट कर लीजिए। पास की क्रिएट करने से होगा क्या कि नेक्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं है, OTP डालने की ज़रूरत नहीं है, आप पास की से ही लॉगिन कर पाएंगे। तो Passwordless Login ये कहा जाता है और ये बहुत ज़्यादा सिक्योर है। और इसमें जो मैनुअल इनपुट है जैसे पासवर्ड या OTP वो एकदम एलिमिनेट हो जाते हैं, मतलब आपको कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, आप पास की से कर पाएंगे। तो पास की कैसे होता है काम, तो ये Biometric Authentication का प्रयोग करता है। मतलब जैसे फिंगरप्रिंट लॉक होता है या फेस रिकॉग्निशन होता है, इसके साथ साथ ये पिन का भी इस्तेमाल या पैटर्न का भी इस्तेमाल किया जाता है पास की के लिए, ताकि आप उसे यूज करके आसानी से, जो एक तरीके का ये भी आप ऐसे समझिए कि अगर आपके पास 10 वेबसाइट्स हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के हो, कोई और वेबसाइट हो जिसके आपने पासवर्ड बना रखे हैं, तो लोग यही करते हैं ना कि वो ईज़ के लिए क्या करते हैं, सारे वेबसाइट का पासवर्ड क्या कर देते हैं, सेम रख देते हैं। तो ऐसे में अगर एक जगह से उनका पासवर्ड जो है वो अगर ब्रीच हुआ या फिर किसी ने हैक कर लिया, मान लीजिए एफ बी आपका हैक हो गया, तो ऐसे में फिर आपका इंस्टाग्राम भी हैक हो जाएगा, ट्विटर भी हैक हो जाएगा, यूट्यूब भी हैक हो जाएगा, और भी जितनी जगह आपने लॉगिन कर रखा है वो सारी चीज़ें हैक हो, क्योंकि पासवर्ड सबका सेम है।
अगर आप थोड़े से स्मार्ट हैं और आप इस बात को जानते हैं कि सेम पासवर्ड से थोड़ा ईजीनेस तो है लेकिन बहुत बड़ा खतरा है, तो आप क्या करेंगे, अलग-अलग पासवर्ड का यूज करेंगे। उससे क्या होगा कि आपको एक डायरी लेकर के चलनी पड़ेगी, आप मोबाइल में आपको नोट करके चलना पड़ेगा कि हर एक वेबसाइट का पासवर्ड लॉगिन करने के लिए आपको देखना पड़ेगा भाई पासवर्ड क्या है। तो ऐसे में वहाँ पे डिफ़िकल्टी ऐड हो जाती है, सिक्योरिटी थोड़ा बढ़ती है। लेकिन पासकी ने क्या कर दिया कि आपको पासवर्ड और ये सब की झंझट ही नहीं है, और आपको क्या करना है, आप अपना फेस और उंगली तो लेकर के चलेंगे ही चलेंगे, उसी का इस्तेमाल करिए लॉगिन करने के लिए। तो वो सेम सब जगह के लिए सेम है और वो बहुत ज़्यादा प्राइवेट भी है, वो हैक भी नहीं किया जा सकता है। तो इस तरीके से ये पास की काम करती है। तो पास की में होता क्या है, दो तरह की की जनरेट होती है। एक होती है पब्लिक की। पब्लिक की जो कहाँ पे होती है, जो सर्वर साइट पे होती है, वेबसाइट पे होती है, वैलिडेशन के लिए, पास की के लिए। तो वो तो सबके पास, मतलब वो पब्लिक की है, मतलब उसको एक्सेस किया जा सकता है, और उसको पब्लिक की को कोई एक्सेस भी कर लेगा ना तो उसमें कुछ दिखेगा ही नहीं और वो आपकी कोई जानकारी उसमें होगी नहीं। एक उसमें जनरेट होती है प्राइवेट की। प्राइवेट की कहाँ पे होती है, आपके मोबाइल में या फिर आपके लैपटॉप में, जिसमें आपने पास की क्रिएट किया है, वो यूज़र डिवाइस पे होती है। तो वो जो यूज़र डिवाइस पे पास की होती है वो प्राइवेट होती है, मतलब उसको ऐसे अनलॉक नहीं कर सकते हैं या एक्सेस नहीं किया जा सकता है। तो ऐसे में जब आप लॉगिन करते हैं तो होता क्या है कि आपसे यूज़र नेम पूछा जाता है, आप यूज़र नेम अपना डालते हैं, उसके बाद वो कहता है अपने पास की से इसको ऑथेंटिकेट करें। तो पास की का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए आपने अपने मोबाइल में पास की स्टोर कर रखा है किसी ईमेल आईडी का, तो आपसे कहेगा कि आप अपने मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन करिए और ब्लूटूथ ऑन करने के बाद वो ऑटोमेटिकली ही कनेक्ट करेगा आपके मोबाइल से, और फिर मोबाइल में आपको देख करके या तो फेशियल रिकॉग्निशन अगर आपने लगा रखा है तो वो देखना पड़ेगा, पिन लगा रखा है तो पिन डालना पड़ेगा, थंब प्रिंट लगा रखा है या फिंगर प्रिंट लगा रखा है तो वो करेंगे। जैसे ही वो ऑथेंटिकेट करेंगे ये मैच कर लेगा और इसकी वजह से होगा क्या कि आपका जो अकाउंट है ऑथेंटिकेट हो जाएगा। अब इसमें ये भी देखिए कि इसमें जो यूज़र जुड़ रहा है अगर अपने मोबाइल के साथ है वो, तो वो दोनों जो ब्लूटूथ की रेंज है वो काफ़ी कम होती है। तो ऐसा नहीं होगा कि मान लीजिए कोई ये कह दे सर अगर एआई के माध्यम से किसी ने हमारा फेस बना लिया तो, वैसे तो अभी वो इम्पॉसिबल सी चीज़ है कि उसको ऑथेंटिकेट किया जा सके। तो ऐसे में कोई आपको हैक करेगा भी तो ऐसा तो होगा नहीं बगल कमरे में बैठा होगा, है ना, तो कहीं दूर ही होगा। तो ऐसे केस में वो इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर वो आपके लैपटॉप में ही पास की सेव है तब तो आपका लैपटॉप तो आपके पास ही है ना, तो कोई अगर हैक भी कर लेगा, आप अगर ऐसा सोच रहे हैं तो वो यूज ही नहीं कर पाएगा पास की की वजह से वो, क्योंकि पब्लिक की तो सबके पास रहेगी लेकिन प्राइवेट की तो आपके लैपटॉप में है, तो यूज नहीं किया जा सकता है। तो ये हैक प्रूफ ऐसा बनाता है। वैसे हैक प्रूफ तो मैं अगर जितनी जानकारी मेरी है ये कहना थोड़ा सा कठिन काम है, लेकिन हाँ ये आपको काफ़ी सिक्योरिटी देता है।
तो इसमें Biometric Authentication का यूज़ किया जाता है प्राइवेट की जनरेट करने के लिए, जिसमें मैंने बताया facial recognition, fingerprint scan, swipe pattern जो होते हैं, या फिर अगर आपके पास फ़ोन मान लीजिए आपका ऐसा है जिसमें ये सब चीज़ें नहीं हैं तो आप पिन वगैरह भी जनरेट कर सकते हैं। तो ये ऐसे ऑथेंटिकेट करता है, पास की इस तरीके से काम करता है। यूट्यूब या कह सकते हैं गूगल का एक वीडियो है, अगर आप पूरा देखना चाहते हैं कैसे काम करती है तो आप देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका दे दूंगा। तो इसमें जो मैंने आपको इतनी सारी डिटेल बताई कि पास की इंपॉर्टेंट क्यों है, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि पास की इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि अब ये OTP की तरह नहीं है, कोई भी आपको फ़ोन करके कहे भैया OTP बता दो ऐसा ऐसा है तो आप बता दिए और हैक हो गया, ऐसा नहीं है। अब आपसे कोई ये तो नहीं कहेगा ना कि उंगली काट के भेज दो हमारे पास, ऐसा तो होगा नहीं। तो ऐसे में ये आपको हैकिंग से बचाती है, आपका अकाउंट जो है वो सिक्योर रहता है, आपका जो ट्रांजेक्शन है सिक्योर रहता है। फिशिंग से बचाती है। फिशिंग का मतलब क्या होता है कि किसी ने FB का जो पेज है वो एज इट इज़ क्रिएट कर लिया है, लेकिन अगर आप एड्रेस देखेंगे तो उसमें फेसबुक डबल ओ की जगह केवल एक ओ रहेगा, डॉट कॉम लिखा रहेगा और आपको पूरा इंटरफेस ऐसा ही मिलेगा। तो आपसे ये मेल आएगा कि आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो गया है, अगर आपका फेसबुक अकाउंट आपके पास ही है तो लॉगिन करके तुरंत कंफर्म कीजिए। तो आदमी हैरान हो जाता है, जल्दी करो जल्दी करो, तो इतना ध्यान नहीं दे पाता ना एड्रेस पे। तो जाएगा अपना यूजर नेम वगैरह डालेगा, देखेगा फेसबुक ही तो खुल रहा है, वहाँ पर लिखा रहेगा क्लिक दिस लिंक. फिर पासवर्ड वो डालने की जगह वो पासकी का अगर प्रयोग कर रहा होगा तो कहेगा जैसे यूजर नेम डालेगा वो पासवर्ड की जगह उसको पासकी डालने का ऑप्शन तुरंत आ जा आ जाना चाहिए। लेकिन अगर वो फेसबुक डॉट कॉम ओरिजिनल ना होकर के वो ऐसा फेक है, फिशिंग पेज है, तो पास की का ऑप्शन आएगा ही नहीं। इससे आदमी खुद समझ सकता है ये ओरिजिनल फेसबुक डॉट कॉम नहीं है, ये तो फिशिंग वाला पेज है। तो खुद ही समझदार होगा तो समझ जाएगा कि ये हमारे को हैक करने का प्रयास है। इसी तरह सिम स्वैपिंग की घटनाएं आपने सुनी होंगी, जहां पे लोगों का सिम स्वैप कर लिया जाता है और उसके बाद क्या होता है कि आपका जो OTP होता है, जो आपके नाम पे सिम निकाल लिया गया है, आपका सिम आपका बंद करवा के, तो वो OTP उसी के पास जा रहा है। तो अगर लॉगिन करना है तो OTP उसी के पास जा रहा है, आपका फ़ोन बंद है, आपको पता भी नहीं चल रहा है, या जब तक पता चला तब तक देर हो गई। या मैसेज इंटरसेप्शन, जो कि बीच में ही जब मैसेज भेजे जा रहे हैं तो बीच में ही डेटा पैकेट को कैच करके उसको डिक्रिप्ट कर लिया जाता है और फिर वहाँ से इस आप कह सकते हैं स्कैमिंग होती है। तो ये जो तरीके हैं इन सब को बदल देगा पास की, क्योंकि इनक्रिप्टेड होगा, पब्लिक प्राइवेट की का कॉन्सेप्ट है और ये डिवाइस स्पेसिफिक है, तो कोई कहीं से भी एक्सेस नहीं कर सकता। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है पास की। RBI की एक रिपोर्ट बताती है कि पिछले दो सालों में जो फ्रॉड केसेस हैं वो 300% बढ़ गए हैं।
एक दो परसेंट नहीं, तीन सौ परसेंट बढ़ गए हैं, ये 2023-24 की RBI की रिपोर्ट बताती है। तो इस तरह के अगर ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म आ जाएं तो ये बहुत ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा ट्रांजैक्शन को लेकर के। साथ ही साथ पासकीज इंपॉर्टेंट इसलिए है कि ये क्रॉस डिवाइस कंपेटेबिलिटी देते हैं। मतलब ऐसा है कि आपने अगर पासकी जो है जनरेट किया है, आपका जो लैपटॉप है वो विंडोज़ है, आपके पास मोबाइल एप्पल का है, तो ऐसा नहीं कि नहीं नहीं आपके पास एंड्रॉयड ही होना चाहिए या फिर आपके पास कोई और होना चाहिए, विंडोज़ का ही सिस्टम होना चाहिए, ऐसा नहीं है। सब जगह ये आसानी से काम करता है। इस पास की को बनाया किसने, कॉन्सेप्ट को या ये जो पूरी टेक्नोलॉजी है तो उसे गूगल और एप्पल ने मिलके बनाया हुआ है पास की का जो कॉन्सेप्ट है। और ये अवेलेबल है कि आप मतलब जो भी इस फील्ड में है वो उसे यूज कर सकते हैं। फिर इसका ग्लोबल एडॉप्शन भी है पास की के कॉन्सेप्ट का, तो इसलिए ऐसा नहीं है कोई एक लोकलाइज टेक्नोलॉजी है सब जगह काम नहीं, ग्लोबल एडॉप्शन भी है। तो इसलिए पास की काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिक्योरिटी के लिहाज से। फिर अगर हम बात करें Mastercard का जो ये Payment Passkey सर्विस है वो India में जो यूज़ करेगा वो यहाँ पे tokenization का भी यूज़ किया जाएगा, ताकि tokenization का बारे में आपको पता होगा कि इसमें जब आप अपनी डिटेल, मान लीजिए अमेजॉन पे गए, आपने अपनी कार्ड की डिटेल डाली तो वहीं पे स्टोर हो जाता है, वो कहता है ना ऑप्शन स्टोर कर दीजिए, तो वो अगर आपका डेटा या कुकी या कह सकते हैं ब्राउज़र हैक हुआ तो आपका डेटा भी चला जा सकता है। फिर अगर वो अमेजॉन के साइड से कुछ हैकिंग हुई तो आपका डेटा भी पब्लिक हो जाता है। तो ऐसे में tokenization का यूज़ करके क्या होगा कि आप केवल टोकन प्रोवाइड करते हैं, और टोकन प्रोवाइड करने के बाद क्या होता है कि आपका जो डेटा या प्राइवेट डेटा है जैसे कार्ड नंबर, सीवीवी, ये सब ये सब जो थर्ड पार्टी ऐप है उसके पास नहीं जाता है, उसके पास केवल टोकन जाता है, टोकन से वो वेरीफाई होता है। तो सबसे पहली बात तो इसमें tokenization होगा, उसके बाद यहाँ पे जो कह सकते हैं Payment Passkey का है वो इस्तेमाल किया जाएगा। इसका एक यहाँ पे फ्लो दिखाया गया है कि मान लीजिए आप शॉपर हैं, मास्टर आप जो है कहीं Payment करने जा रहे हैं ऑनलाइन या आप, आप किसी शॉपिंग वेबसाइट पे हैं, तो जब आप चेकआउट कर रहे हैं तो आप वहाँ पे Mastercard ऑप्शन को टिक करें। उसके बाद अपनी Payment को कंफर्म करने के लिए जो Biometric Authentication मैकेनिज्म है, जो पासकी है, उसको आप सेलेक्ट करें और फिर जो आपने पासकी क्रिएट कर रखा है उसके अनुसार वो मैच करेगा। जैसे मैंने आपको पहले बताया, आप अपना फिंगरप्रिंट, फेस स्कैन, पिन वगैरह डालेंगे, जब ऑथेंटिकेट होगा उसके बाद जा कर के आपकी Payment होगी। अगर यहाँ पे दिक्कत हुई, किसी ने हैक किया है तो फिंगरप्रिंट मैच ही नहीं होगा आपका, फेस स्कैन मैच ही नहीं होगा, तो ऐसे में वो आपका Payment जो है आगे सक्सेसफुल नहीं होगा। फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो पायलट launch है, पायलट launch का मतलब ये होता है कि अभी इसे एक सेलेक्टेड ग्रुप के साथ launch किया गया है और धीरे-धीरे इसको देखेंगे कि इसमें कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं आ रही, नहीं तो फिर धीरे-धीरे इसको all over the world, all over the India roll out किया जाएगा। तो जो डेब्यू किया जा रहा है India में Mastercard का, वो यहाँ पे कुछ Payment जो एग्रीगेटर्स हैं या कह सकते हैं Payment कंपनियाँ, उनके साथ, जैसे Payment एग्रीगेटर जैसे जस्ट पे, रेजर पे, पे यू, इनको यहाँ पे ऑनबोर्ड किया गया है। ऑनलाइन मर्चेंट जैसे बिग बास्केट कंपनी का नाम आपने सुना होगा, तो इसको, और साथ ही साथ एक्सिस बैंक इसमें शामिल है, जो कि पायलट इसका launch है। तो India में जो रैपिडली जो Payment इकोसिस्टम जिस तरीके से बदल रहा है, बढ़ रहा है, tokenization मार्केट भारत का बढ़ रहा है, उसको देखते हुए पास की बहुत ही आइडियल है, ये बताया गया। और साथ ही साथ ये जो Payment Passkey है Mastercard की, ये ऑनलाइन और रिमोट tokenization ट्रांजेक्शन दोनों के लिए बना हुआ है, और जिसकी वजह से जो फ्रॉड है वो तो रिड्यूस होगा ही, अप्रूवल रेट भी इंक्रीज होगा, मतलब लोगों को थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि अच्छा ये कोई फेक पेज नहीं है, पास की अगर एक्सेप्टेड हो रही है मतलब हमारा सब कुछ काम सही चल रहा है। तो ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर ये जो सर्विस है, ये मैं तो कहता हूँ पास की जैसे कॉन्सेप्ट को इस तरीके से अडॉप्ट करना चाहिए कि जो Payment या ट्रांजेक्शन को लेकर के फ्रॉड हैं ये काफ़ी कम हो जाएं। यहाँ पे बताया गया कि जो tokenization है Payment का, credential with seamless biometric authentication, ये जो ई एम वी को या world wide web web consortium या फिर फीडो अलायंस जो है, इनके जो इंडस्ट्री के स्टैंडर्ड्स हैं इनको साथ में लाता है ताकि जो Payment है वो स्पीड में हो सके, सिक्योर भी हो सके, चेकआउट एक्सपीरियंस अच्छा हो सके। तो इसको ये मतलब ये जो भी स्टैंडर्ड हैं उन सबको फॉलो करता है Mastercard का Payment Passkey सर्विस। तो Mastercard के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Mastercard का लोगो देख लीजिए, ये भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, Mastercard का लोगो इनमें से कौन सा है, तो ये भी देख करके रखिए। तो Mastercard आपको पता होगा कि एक अमेरिका की मल्टीनेशनल Payment और कार्ड सर्विस कॉरपोरेशन है। आप जब कोई एटीएम debit card का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आप देखते होंगे इस तरह का लोगो बना रहता है, मतलब वो Mastercard का डेबिट या क्रेडिट कार्ड है। ओके, जैसे हमारे भारत का है ना रुपे, वैसे अमेरिका का Mastercard हो गया, वीज़ा कार्ड हो गया, अमेरिकन एक्सप्रेस, ये सब कंपनियां हैं। तो इसका जो हेडक्वार्टर है ये परचेज न्यूयॉर्क में है, परचेज जगह का नाम है, परचेज स्ट्रीट न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। और ये कहाँ कहाँ पे ऑपरेट करता है? Payment ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग, मतलब Payment एग्रीगेटर, Payment गेटवे के तौर पे काम करता है। इसका एक प्रोडक्ट है माइस्ट्रो करके, जो कि debit card सर्विस है। फिर साइरस है जो कि ग्लोबल एटीएम नेटवर्क है, एटीएम नेटवर्क के लिए। Mastercard पे पास है जो कॉन्टैक्टलेस Payment सोल्यूशन है, जिसमें होता क्या है कि आप टच करते हैं अपने अपने debit card को और Payment होती है, वो सब जो है ये सब Mastercard इसी सब फील्ड में ऑपरेट करता है, मतलब Payment सोल्यूशन प्रोवाइड करने का पूरा काम है Mastercard का। अब लेकिन यूपीआई के आने की वजह से जो इस तरह के जो Mastercard हो गया, वीज़ा कार्ड हो गया, इनका जो शेयर है ना ट्रांजैक्शन को कम हो रहा है। क्यों? क्योंकि लोग अब क्रेडिट कार्ड भी यूपीआई से जुड़ गया है, debit card तो अब लोग कम ही इस्तेमाल करते हैं, कहीं भी जाते हैं यूपीआई से स्कैन करते हैं, Payment करते हैं। तो इनको इस तरह की चीज़ें लानी भी पड़ रही हैं ताकि अपना मार्केट बना रहे। फिलहाल मार्केट ऐसा भी नहीं एकदम ख़त्म हो गया है, लेकिन इस पर काफ़ी कमी आई ज़रूर है।
तो अगर मैं इसके चेयरमैन की बात करूं तो मेरिट जैनो हैं, सीईओ इसके हैं माइकल मेवैक और सीएफओ इसके हैं सचिन मेहरा Mastercard के। बाकी अगर Mastercard के आप प्रोफाइल देखेंगे तो इसमें बहुत सारे इंडियन आपको देखने को मिलते हैं। तो ये है Mastercard. तो ये पूरी न्यूज़ अगर आपको समझ में आ गई, ये Payment पास किया, पास की का जो कॉन्सेप्ट है समझ में आ गया, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। इस तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।